हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. सबसे पहले इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को देख लेते हैं। तो भारत ने फ्री फायर सहित ढेर सारे चाइनीज़ ऐप पर बैन लगा दिया है, डिटेल में बात करेंगे इस पे। इसरो ने इस साल का पहला अंतरिक्ष मिशन लॉन्च किया है, तो कितने सैटेलाइट लॉन्च किए, उनकी क्या खासियत है। सबसे बड़ा देश का बैंकिंग घोटाला सामने आया है और उस मामले में सीबीआई ने एफआईआर दर्ज किया है, तो क्या है वो 22,842 करोड़ रुपए का घोटाला। IPL 2022 की नीलामी हुई है, तो सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं और किन-किन को कितने रकम में खरीदा गया है। बजाज के पूर्व चेयरमैन राहुल बजाज, उनका निधन हो गया है, उनके बारे में जानेंगे। और भी कई टॉपिक है जिस पर चर्चा होगी। तो शुरू करते हैं करंट अफेयर्स। उससे पहले इन्फॉर्मेशन कि 2022 का फरवरी 2nd वीक का भी PDF current affairs अवेलेबल हो चुका है, तो जो लोग भी मेंबर हैं Sarkari Job News डॉट कॉम के, वो डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट पर जाकर। और बताऊं आपको कि ढेर सारे लोगों ने मेंबरशिप ली है, हज़ार लोगों ने, और जिन लोगों ने नहीं लिया उनको बता दूं कि मेंबरशिप लेते ही आपको एक्सेस मिल जाता है फ्री में करंट अफेयर्स PDF का। ये PDF weekly, monthly, tri monthly, half yearly, पूरे साल का और पिछले कुछ साल के भी PDF आप जब चाहें तब डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा फ्री में वीकली मॉक टेस्ट होता है, संडे को हुआ है, अभी भी ओपन है ये मॉक टेस्ट, जिन लोगों ने नहीं दिया है वो दे दें जाकर, ओके, करंट अफेयर्स का। इसके अलावा फ्री में exam based monthly test series भी आयोजित होता है, ताकि करंट अफेयर्स के अलावा भी जो भी सब्जेक्ट हैं एग्जामिनेशन के लिए उन सब की तैयारी कैसी है आप जांच कर सकें। और क्या है, 40% डिस्काउंट ऑन बुक्स और फ्री शिपिंग Sarkari Job News का। तो जिन लोगों ने मेंबरशिप नहीं लिया इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक चेक कर लेना, डिटेल पढ़ लेना। चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले सवाल आपसे, आज का सवाल आपसे है कि जियो मैग्नेटिक स्टॉर्म यानी सोलर तूफान, उससे 40 सैटेलाइट नष्ट हो गए अभी हाल ही में, तो किस स्पेस ऑर्गेनाइजेशन के ये उपग्रह थे? इनमें से क्या आंसर सही है कमेंट बॉक्स में आपको बताना है, मैं इस वीडियो के आखिरी हिस्से में बताऊंगा। ओके, तो शुरू करते हैं। और पहला क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट है, भारत ने फ्री फायर सहित कितने चाइनीज ऐप पर बैन लगा दिया? 14 फरवरी को बैन लगाया गया है। आंसर होगा 54। न्यूज़ आप देख रहे हैं, जो पॉपुलर गेम है फ्री फायर, उसके अलावा 53 अदर चाइनीज जो भी ऐप्स हैं उस पर बैन लगा दिया गया है। ओके, फ्री फायर बहुत ही पॉपुलर गेम है। गृह मंत्रालय की सिफारिश पर जो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो है उसी ने आईटी एक्ट की धारा 69 ए के तहत इन ऐप्स पर बैन लगाया है और इन सभी ऐप से भारत की सुरक्षा को खतरा पैदा हो रहा था, ऐसा सरकार का कहना है।
बैन लगा गए ऐप में पॉपुलर गेम जो है गरेना फ्री फायर, ऐपलॉक, ये सब भी हैं। और दिलचस्प बात यह है कि फ्री फायर जो है वो सिंगापुर स्थित और है। इसके अलावा डेवलपर जो है वो चीन से नहीं है इसका डेवलपर, लेकिन ऐसा माना जा रहा है और सरकार का भी कहीं ना कहीं सोचना है कि इसका रिश्ता चीन से भी हो सकता है। इस गेम के पीछे भारत के जो स्टूडेंट हैं वो तो पागल हैं एक तरह से, बहुत सारे। ये गेम पिछले साल भारत में सबसे ज़्यादा डाउनलोड होने वाले गेम्स में से एक था और सितंबर 2020 में जो बैन लगा था पबजी पर, उसके बाद ये गेम सबसे पॉपुलर हो गया था भारत में। और इसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतें भी युवाओं के मानसिक तौर पर भी मानसिक समस्याएं देखने को मिल रही थी, तो सरकार ने अब बैन लगा दिया है। आ, कुछ दिन पहले ही इस ऐप को गूगल प्ले स्टोर से हटा दिया गया था। ओके, तो अब तक 300 से ज़्यादा चाइनीज़ ऐप पर बैन लग चुके हैं। तो कौन-कौन से हैं ये पूरी लिस्ट है, जो अभी 54 जो ऐप्स हैं उनकी लिस्ट है, इन सब पर बैन लगा दिया गया है। ओके, 33 तक ये है। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने फ्री में PDF दे दिया है आज के करंट अफेयर्स का, और बाकी ये रहे। तो गरेना फ्री फायर जैसा कि इंडियन एक्सप्रेस में मैंने देखा। ओके, कौन-कौन से हैं एक बार फटाफट देख लेते हैं। तो इसमें जैसे स्वीट सेल्फी एचडी है app, beauty camera, selfie camera, equalizer, bass booster, Salesforce and cam card, Isoland, Ashes of time light, Viva video editor, Tencent Xriver. तो इन तरह के जितने भी ऐप हैं उन सब पर बैन लगा दिया गया है। इसके अलावा अगर बाहर के भी कोई ऐप हैं जिसमें चाइनीज़ कंपनी ने इन्वेस्ट किया हुआ है, उन सब पर भी बैन लगाया गया है। तो एक इम्पॉर्टेंट सरकार का फैसला है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन लेते हैं। ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए। इसरो ने वर्ष 2022 के पहले अंतरिक्ष मिशन में किन तीन सैटेलाइट को P S L V C fifty two rocket से लॉन्च किया है? तो इनमें से क्या आंसर है? इनमें से आंसर होगा ए, यानी E S O four, I N S two T D और I N S P I R E sat one. Okay, 14 February यानी आज ही इन तीनों सैटेलाइट को लॉन्च किया गया है। तो किस रॉकेट से ये लॉन्चिंग की गई है? तो P S L V C fifty two. Okay, आप देख रहे हैं इस तरीके से ये लॉन्च हुआ है। ये वीडियो है, इसरो ने जारी किया है ये वीडियो।
ओके, कहाँ से ये लॉन्चिंग हुई है ये भी ध्यान रखने की बात है। तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, ये कहाँ पर है? तो श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश में है। ओके, और इन सैटेलाइट्स को कितनी ऊंचाई पर स्थापित किया गया है? तो 529 किलोमीटर के सन सिंक्रोनस पोलर ऑर्बिट है, तो वहाँ पर तैनात किया गया है। तो इस तरीके से ये सैटेलाइट जो है वो रॉकेट से अब निकल रहा है और ये अंतरिक्ष में जो ऊंचाई है यानी 529 किलोमीटर, उस ऊंचाई पर ये स्थापित किया जा रहा है इन सब सैटेलाइट्स को। ओके, तो सबसे पहले ई ओ एस फोर गया, उसके बाद फिर दूसरे सैटेलाइट गए, बाकी दो सैटेलाइट को इस तरीके से अंतरिक्ष में स्थापित किया गया। तो इसरो के चेयरपर्सन है एस सोमनाथ और उनके चेयरमैनशिप में ये पहली लॉन्चिंग की गई है तीन सैटेलाइट्स की। ओके, तो अब देख लेते हैं कि तीन सैटेलाइट क्या-क्या है, उनकी खासियत क्या है, ये भी समझना ज़रूरी है। और इन सैटेलाइट में सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो ई ओ एस फोर है। इसका फुल फॉर्म है अर्थ ऑब्जर्वेशनल सैटेलाइट। दस साल तक इसकी लाइफ है, सत्रह सौ दस किलोग्राम इसका वजन है। और ये क्या है, तो ये किस तरह का सैटेलाइट है, तो रडार इमेजिंग सैटेलाइट है। रडार इमेजिंग सैटेलाइट ये क्या करेगा, सभी मौसम में हाई क्वालिटी इमेज प्रदान करने में ये सक्षम है और इससे एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, पौधारोपण, मिट्टी की नमी, पानी उपलब्धता, बाढ़ ग्रस्त जो इलाके हैं उन सब का नक्शा बनाने में मदद मिलेगी। अब देख लेते हैं जो सेकंड सैटेलाइट है वो क्या है। दूसरा जो सैटेलाइट है वो I N S two T D है। वजन कितना है, तो 17.5 किलोग्राम। मिशन लाइफ कितना है, तो मात्र सिक्स मंथ है। सिक्स मंथ ही इसकी लाइफ रखी गई है। किस प्रकार का सैटेलाइट है, तो ये टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर सैटेलाइट है। भारत और भूटान ने मिलकर इस उपग्रह को डेवलप किया है। दरअसल भूटान जो है वो भी स्पेस की ओर बढ़ रहा है, स्पेस की दुनिया में, तो ये उसके लिए एक तरह से इंडिया ने डेवलप किया है भूटान के वैज्ञानिकों के साथ मिलकर। और ये टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर सैटेलाइट है, मतलब कि इस टेक्नोलॉजी को टेस्ट किया गया है। ओके, और ये क्या करेगा, तो भूमि, जल की सतह, उसका तापमान, फसलों का चित्र लेगा, जंगल का इमेज लेगा। अगला जो सैटेलाइट है वो I N S P I R E sat one है। ओके, और इसका वजन है 8.1 किलोग्राम।
स्टूडेंट्स ने इसको बनाया है। तो कहाँ के स्टूडेंट्स ने बनाया है? तो Indian Institute of Space Science IIST, उसने अमेरिका की यूनिवर्सिटी ऑफ कोलोराडो के सहयोग से इसको विकसित किया है। और भी कई देश हैं जैसे ताइवान और सिंगापुर, वहाँ के भी एजुकेशनल जो इंस्टीट्यूट है उन सब ने भूमिका निभाई है। क्या करेगा ये? तो जो आइनोस्फीयर है, हाँ, यानी पृथ्वी का जो वायुमंडल का अंतिम छोर जहाँ होता है और वहाँ से अंतरिक्ष शुरू होता है, तो उसको कहते हैं आइनोस्फीयर। तो वहाँ की क्या स्थिति है, उसकी डायनामिक्स क्या है, और सूर्य का जो यानी सन का कोरोनल हीटिंग प्रोसेस है उसको समझने के लिए काम में लाया जाएगा। बहुत ही छोटा सा ये सैटेलाइट है। और अब देख लेते हैं 2022 में यानी इस साल इसरो की क्या-क्या योजना है। तो एक तो योजना के तहत EOS 4 को लॉन्च किया गया है। इसके अलावा जी सेट 24 को भी लॉन्च किया जाना है मार्च में। ये रडार इमेजिंग उपग्रह है और दिन और रात में तस्वीरें ले सकेगा। अगला है ओशन सैट 3, ये मार्च में ही यानी अगले महीने ही लॉन्च होने की उम्मीद है और ये मौसम सहित कई खास तरह की जानकारी जुटाएगा। एक इंपॉर्टेंट है जो जुलाई में लॉन्च होने वाला है, जो टारगेट रखा गया है लॉन्चिंग का, आदित्य एल वन। ये क्या करेगा? सूर्य पर रिसर्च करने वाला ये भारत का स्वदेशी, पहला स्वदेशी ये उपग्रह होगा जो कि जुलाई में लॉन्च होगा। और दिसंबर में ये टारगेट रखा गया है कि गगनयान को हम लॉन्च कर सकें। ओके, इसके जरिए पृथ्वी की जो लो ऑर्बिट है वहाँ पर अंतरिक्ष यात्री यानी भारतीय अंतरिक्ष यात्रियों को भेजे जाने की योजना है। और दिसंबर में ही चंद्रयान 3 को लॉन्च करने की योजना है। चंद्रयान 2 उसका जो रोवर है वो सफलतापूर्वक चांद पर नहीं उतर पाया था, हालांकि ऑर्बिटर अभी भी काम कर रहा है चंद्रयान 2 का। तो अब चंद्रयान 3 भेजा जाएगा, इसमें लैंडर और रोवर दोनों को भेजा जाएगा फिर से, ताकि हम वहाँ पर अपना रोवर चला सकें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और अब क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, देश का सबसे बड़ा बैंकिंग फ्रॉड कितने का है? 22,842 करोड़ रुपए का। इतना बड़ा बैंकिंग फ्रॉड अभी तक नहीं हुआ भारत में। तो इस मामले में सीबीआई ने किस शिप बिल्डर कंपनी और उनके अफसरों के खिलाफ एफआईआर दर्ज किया है? आंसर होगा एबीजी शिप बिल्डर्स। ठीक है, इंपॉर्टेंट बात है कि बैंकिंग इतिहास का सबसे बड़ा घोटाला ये बताया जा रहा है। एबीजी शिपयार्ड है और इसने एक दो बैंक को के साथ फ्रॉड नहीं किया, 28 बैंकों के साथ फ्रॉड किया है, 22,842 करोड़ रुपए का।
एसबीआई की शिकायत पर, यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की शिकायत पर सीबीआई ने फरवरी 2022 में, यानी अभी हाल ही में एक दो दिन पहले ही, एबीजी शिपयार्ड और उसके जो तत्कालीन चेयरमैन और एमडी थे ऋषि कमलेश अग्रवाल, उनके सहित आठ लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज किया है। एबीजी क्या है इसके बारे में बताऊं आपको। ये कंपनी जो है वो पानी के जहाज के निर्माण, मरम्मत का काम करती है और उसके पार्ट्स को बेचने का काम करती है। गुजरात में है ये मुख्य तौर पर, इसका दे दहेज और सूरत यानी समुद्र तट पे वहाँ पर इसके शिपयार्ड हैं। ओके, अब यहाँ सवाल उठता है कि ये कब का घोटाला है, कब हुआ है? तो अप्रैल 2012 से लेकर जुलाई 2017 के बीच में ये घोटाला हुआ है और अब तक का सबसे बड़ा बैंकिंग घोटाला इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि ये नीरव मोदी और विजय माल्या का जो फ्रॉड था उससे भी बड़ा घोटाला ये देखने को बताया जा रहा है। ओके, नीरव मोदी का जो फ्रॉड था, बैंकिंग घोटाला, वो बारह हज़ार करोड़ रुपए का था और विजय माल्या का दस हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा का था। तो उन सबको इस घोटाले ने पार कर दिया है बाईस हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ रुपए का। ओके, और सीबीआई के अनुसार ये जो धोखाधड़ी है वो एसबीआई की अगुवाई वाले 28 बैंकों के एक समूह के साथ हुआ है, यानी कंसोर्टियम। कंसोर्टियम का क्या मतलब हुआ? कंसोर्टियम का मतलब यह हुआ कि अगर बहुत बड़ी रकम किसी को लोन पे देना है तो एक बैंक नहीं दे पाता, इसलिए कई सारे बैंकों का एक समूह बनाया जाता है और वो सब तय करते हैं कि वो कितने कितने रकम किसी खास कंपनी को या किसी खास ग्रुप को वो लोन देगा। तो इसमें ICICI, IDBI, Bank of Baroda, Bank of India, Punjab National Bank जैसे बड़े बड़े बैंक जो हैं वो शामिल हैं। किन किन के कितने रकम डूबे हैं? तो सबसे ज़्यादा आईसीआईसीआई का डूबा है तीन हज़ार छः सौ चौंतीस करोड़ रुपया। उसके बाद है एसबीआई का दो हज़ार चार सौ अड़सठ करोड़ रुपए का। फिर बैंक ऑफ इंडिया को नुकसान हुआ है एक हज़ार छः सौ चौदह करोड़ रुपए का। पंजाब नेशनल बैंक को बारह सौ चौवालीस करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। इंडियन ओवरसीज बैंक को बारह सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए का नुकसान और एलआईसी को एक सौ छत्तीस करोड़ रुपए का लॉस हुआ है, नुकसान हुआ है इस फ्रॉड की वजह से। ओके, तो बड़ा फ्रॉड है। कैसे पता चला? तो सीबीआई का कहना है कि बैंकों के जो कंसोर्टियम है यानी समूह है उसकी तरफ से एसबीआई की मुंबई शाखा ने दो हज़ार बीस में ही इस फ्रॉड की लिखित शिकायत की थी और शिकायत के बाद सीबीआई ने इंक्वायरी वगैरह की और अब एफआईआर दर्ज की है। तो एफआईआर दर्ज होने के बाद ये मामला मीडिया के सामने आया है कि इतना बड़ा घोटाला हो गया है। ओके, कब का घोटाला है? 2012 से 2017 के बीच का घोटाला है। हो सकता है आने वाले दिनों में कई सारे बैंकों के अधिकारियों पर भी कार्रवाई हो, और हो सकता है इसका पॉलिटिकल कनेक्शन भी हो। अब देखना होगा आगे क्या होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, IPL 2022 नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? तो अगर आपकी दिलचस्पी क्रिकेट में है तो आंसर आप बताइए कमेंट बॉक्स में, मैं जस्ट बताता हूँ आपको। तो IPL 15वें सीजन के लिए ये नीलामी हुई है 12 और 13 February 2022 को। ओके, 10 फ्रेंचाइजी ने अपने चहेते प्लेयर्स के लिए बोली लगाई। हालांकि कुछ खिलाड़ी ऐसे भी थे जिनको पिछले ऑक्शन में खरीदा गया था और उनको उनकी टीमों ने रिटेन कर लिया, मतलब कि उनको बनाए रखा है, जैसे धोनी हुए। ओके, तो सबसे महंगे खिलाड़ी कौन हुए हैं? इसका आंसर होगा ईशान किशन। ओके, न्यूज़ आप देख रहे हैं, उनको मुंबई इंडियंस ने खरीदा है 15 करोड़ 25 लाख रुपए में। ओके, बाएं हाथ के विकेट कीपर बल्लेबाज हैं। और दूसरे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? तो दीपक चाहर। ओके, दीपक चाहर को 14 करोड़ रुपए में चेन्नई सुपर किंग ने खरीदा है। तीसरे महंगे खिलाड़ी कौन है? श्रेयस अय्यर, सवा बारह करोड़ रुपए में कोलकाता नाइट राइडर्स ने खरीदा। उसके बाद अलग-अलग खिलाड़ियों के नाम आते हैं। ठीक है, तो ये पूरी लिस्ट है अलग-अलग खिलाड़ियों की जो महंगे हैं, 10 करोड़ तक के जो बिके हैं उन सब की लिस्ट मैंने दे दी है, बाकियों की कोई महत्व नहीं है, कम जिनकी वैल्यू लगी है उन सब की। तो ये समझना ज़रूरी है। ओके, कई खिलाड़ी रिटेन कर लिए गए हैं जैसे एम एस धोनी। ओके, और आपको बताऊं सचिन तेंदुलकर जो के जो बेटे हैं अर्जुन तेंदुलकर, उनको 30 लाख रुपए में मुंबई इंडियंस ने खरीदा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। बजाज कंपनी के पूर्व चेयरमैन राहुल बजाज का निधन हो गया 12 February 2022 को, तो उन्हें कौन सा सम्मान मिल चुका है? आंसर होगा पद्म भूषण। ओके, पद्म भूषण मिल चुका है राहुल बजाज। आ, उनको ये अवार्ड मिला था 2001 में। और आपको बताऊं कि 83 ईयर की उम्र में लंबी बीमारी की वजह से कैंसर था उनको, उससे पीड़ित थे, तो इनका निधन हो गया। इनका जन्म हुआ था 10 जून 1938 को कोलकाता में बिजनेसमैन कमल नयन बजाज और सावित्री बजाज के घर में। उनके दादा थे जमुना लाल बजाज, वो भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थे। आज़ादी की लड़ाई में बड़ी भूमिका इन्होंने भी दी थी, भूमिका थी उनके दादा जमुना लाल बजाज की। और बताऊं कि ये 1965 में बजाज ग्रुप के चेयरमैन बने थे और 50 साल तक बजाज ग्रुप के चेयरमैन के तौर पर काम किया। इनके कार्यकाल में स्कूटर था चेतक, काफ़ी पॉपुलर था, बाद में वेस्पा आया जो काफ़ी पॉपुलर रहा। ओके, बहुत सारी उपलब्धियां इनकी। ये राज्यसभा सदस्य भी रह चुके हैं 2006 से 2010 के बीच में। ओके, 2001 में इनको उद्योग और व्यापार के क्षेत्र के लिए पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया था। फ्रांस का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है Knight of the Nation Order of the Legion of Honour, तो वो भी इनको मिल चुका है। दो बार आईसीसी के ये चेयरपर्सन भी रह चुके हैं, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज़ के चेयरपर्सन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस ये कब मनाया जाता है? नेशनल प्रोडक्टिविटी डे। आंसर होगा 12 फरवरी। ओके, उद्देश्य ये है कि उत्पादकता भारत में बढ़े। ये भारत सरकार के वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय है वो आयोजित करता है। ओके, तो इस साल की थीम क्या रखी गई गवर्नमेंट के द्वारा? तो सेल्फ रिलायंस थ्रू प्रोडक्टिविटी, यानी उत्पादकता के माध्यम से आत्मनिर्भरता। अगला क्वेश्चन लेते हैं, विश्व दलहन दिवस यानी वर्ल्ड पल्सेस डे ये कब मनाया जाता है? आंसर होगा 10 फरवरी को। और इस दिन को मनाने का उद्देश्य यही है कि दालों के महत्व और उसके पोषण के बारे में जागरूकता बढ़ाई जाए और दुनिया भर में उत्पादन को और बेहतर किया जाए। अगला क्वेश्चन लेते हैं, इंपॉर्टेंट है, इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 वो जारी हुई है, तो इसके अनुसार किस राज्य या यूनियन टेरिटरी में पत्रकारों पर सबसे ज़्यादा हमले हुए हैं? आंसर होगा जम्मू कश्मीर। न्यूज़ भी आप देख रहे हैं द हिंदू की। इसे किसने इस रिपोर्ट को जारी किया? इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 को किसने जारी किया? तो Rights and Risk Analysis Group RRAG, तो उसी ने 2 फरवरी को ये रिपोर्ट जारी की है। पत्रकारों पर हमले की बहुत सारी घटनाएं हुई हैं, तो कहाँ कहाँ हुई है तो आप ये न्यूज़ देख रहे हैं, द हिंदू का ही एक हिस्सा ही है। तो जम्मू कश्मीर में 25 हमले हुए 2021 में। उसके बाद स्थान आता है उत्तर प्रदेश का, 23 हमले हुए। जम्मू कश्मीर के बाद स्थान उत्तर प्रदेश का है, फिर मध्य प्रदेश का है, वहाँ पर 16 हमले हुए पत्रकारों पर। फिर त्रिपुरा में 15 हमले हुए हैं, दिल्ली में 8, बिहार में 6, असम में 5, हरियाणा और महाराष्ट्र में 4-4, गोवा और मणिपुर में 3-3। तो इस तरह से ये पूरा डेटा है। डिस्क्रिप्शन में मैंने पूरा डिटेल दे दिया है PDF में। ओके, मुख्य बातें बात कर लें तो 2021 में यानी पिछले साल देश भर में कम से कम 6 पत्रकार मारे गए। पत्रकारों पर हमले टोटल हुए हैं 108। 13 मीडिया हाउसेज या अखबारों को निशाना बनाया गया। ओके, और अगर बात करें गिरफ्तारी की तो गिरफ्तार या हिरासत में लिए गए सत्रह पत्रकार, उनमें से पांच तो जम्मू कश्मीर में, फिर दिल्ली में तीन पत्रकार हिरासत में लिए गए थे। ओके, तो ये रिपोर्ट सामने आई है पत्रकारों की, जो भारत में पत्रकारों पर जो हमले हुए हैं उन सबसे रिलेटेड। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। केंद्र सरकार ने रेलवे की कितनी सर्विसेज को यानी कैडर को एकीकृत यानी यूनिफाई करके इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विसेज यानी आईआरएमएस वो कैडर बना दिया है। आंसर होगा आठ, टोटल आठ है। न्यूज़ आप देख रहे हैं हिंदुस्तान टाइम्स में। ये गजट नोटिफिकेशन अभी हाल ही में जारी किया गया है नौ फरवरी को, और इसके अनुसार रेलवे की आठ सेवाओं को मिलाकर अब एक ही सर्विस कैडर बना दिया गया। हालांकि ये फैसला 2019 में ही लिया गया था, रेल मंत्रालय उस वक्त थे पीयूष गोयल, उन्हीं के कार्यकाल में। लेकिन ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है, गजट नोटिफिकेशन मतलब लागू करने की जो तिथि है वो फरवरी में है, ओके, 2022 में। तो किन किन आठ सर्विसेज को एक में रख दिया गया है, आईआरएमएस कैडर बना दिया गया है। कैडर का मतलब जैसे आईएएस कैडर होता है, आईपीएस एक कैडर होता है, उसी तरीके से अब ये कैडर होगा रेलवे का आईआरएमएस। कौन कौन से हैं ये? टोटल आठ हैं, जैसे Indian railway service of engineers, Indian railway services of mechanical engineers, फिर ये Indian railway services of electrical engineers, Indian railway store services, service of signal engineers, traffic service, personnel service और अकाउंट्स सर्विसेज। इन सबको मिलाकर ये एक सर्विस में एकीकृत कर दिया गया है। क्यों बनाया गया ये कैडर एक ही? सरकार का कहना है कि इससे रेलवे की जो कार्य प्रणाली है वो और बेहतर होगी और फैसले लेने में बहुत फ़ायदेमंद होगा ये। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट बात है। रेल मंत्री अभी कौन है? अश्विनी वैष्णव, आईटी मिनिस्टर भी हैं वो। अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने ट्रांसजेंडर समुदाय और भिखारियों के लिए कौन सी योजना शुरू की है? आंसर होगा स्माइल। ओके, हालांकि इस नाम से पहले भी योजना चल रही थी, लेकिन इसको जैसे आप देख रहे हैं ये फोटोग्राफ, ये लॉन्च किया गया है smile, S M I L E. Okay, और ये कौन, किसने लॉन्च किया? तो केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के जो मंत्री हैं डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, उन्होंने 12 फरवरी को। स्माइल का फुल फॉर्म क्या है? Support for marginal individual for livelihood and enterprise. इसके तहत यही होगा कि ट्रांसजेंडर और भीख मांगने वाले में जो भीख मांगने के काम में जो लगे हुए हैं लोग, उनको आवश्यक कानूनी सुरक्षा, सामाजिक सुरक्षा और सुरक्षित जीवन के प्रयास के लिए काम होंगे।
ठीक है। और मंत्रालय ने दो हज़ार छब्बीस तक के लिए तीन सौ पैंसठ करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। क्या क्या होगा? जैसे ट्रांसजेंडर के लिए, ट्रांसजेंडर जो स्टूडेंट्स हैं उनको स्कॉलरशिप दी जाएगी स्पेशल, और पीएम दक्ष के तहत कौशल विकास और आजीविका के लिए काम किया जाएगा। पीएम जय के तहत चिकित्सा स्वास्थ्य सुविधाएं दी जाएंगी। गरिमा गृह नाम से आवास उनको उपलब्ध कराया जाएगा। ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन सेल भी बनाया जाएगा और भी कई सारी कल्याणकारी योजनाएं उनके लिए होंगी। ओके, तो ये comprehensive welfare of transgenders person ये होगा। और जो भीख मांगते हैं उन लोगों के लिए क्या होगा? तो उनका सर्वेक्षण होगा, पहचान होगी, आश्रय गृह में जो उपलब्ध सेवाएं हैं उनको दी जाएगी। ओके, बच्चों को चिन्हित किया जाएगा, उनको भीख मांगने से अलग किया जाएगा ताकि उनके एजुकेशन इन सब की सुविधा हो सके, और व्यापक पुनर्वास की भी बात कही गई है स्माइल योजना में। आप यहाँ डेट देख रहे हैं, बारह फरवरी को ये लॉन्च की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। महाराष्ट्र सरकार ने राज्य में कैंसर की रोकथाम के लिए किस पहल की शुरुआत की है? आंसर होगा होप एक्सप्रेस। ओके, इसके तहत क्या होगा, हर जिले में होप एक्सप्रेस शुरू किया जाएगा। एक गाड़ी होगी, बस टाइप का होगा, उसमें आ, कैंसर से रिलेटेड चिकित्सा और इसके अलावा सहायता के लिए सारे इक्विपमेंट होंगे, डॉक्टर्स होंगे, सलाहकार होंगे। तो वो वो गाड़ी जो है, वो कार या वो बस या वो व्हीकल, वो जो कैंसर पीड़ित लोग हैं उन सब तक जाएगा, वहाँ जागरूकता फैलाना, इलाज करना, इन सब का काम होगा। किसने घोषणा की? तो महाराष्ट्र के हेल्थ मिनिस्टर हैं राजेश टोपे, तो उन्होंने अभी हाल ही में ये ऐलान किया है। तो दोस्तों अब वक्त आ गया है सवाल आपसे जो मैंने किया था उसके आंसर का। मैंने सवाल आपसे किया था कि जियो मैग्नेटिक स्टॉर्म यानी सोलर जो तूफान आया था उसमें 40 सैटेलाइट नष्ट हो गए थे, तो किस स्पेस ऑर्गेनाइजेशन के उपग्रह थे? तो इसका आंसर सही होगा स्पेस एक्स। ओके, स्पेस एक्स ने 3 फरवरी को लॉन्च किए थे 49 सैटेलाइट, और इस तूफान में, सोलर तूफान में की चपेट में आकर उसमें से 40 जो सैटेलाइट थे वो पृथ्वी के कक्षा में धकेल दिए गए सोलर तूफान की वजह से, और वायुमंडल में आते ही वो जलकर नष्ट हो गए। मैंने इसके बारे में काफ़ी डिटेल में 11 फरवरी के करंट अफेयर्स वीडियो में बताया था एनिमेशन के थ्रू, तो अगर आपने नहीं देखा है तो चेक कर लेना 11 फरवरी का करंट अफेयर्स। तो दोस्तों कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और फिर से बता दूं मेंबरशिप प्लान है, जिन लोगों ने नहीं लिया है डिस्क्रिप्शन में ज़रूर चेक कर लेना, आपके बहुत काम आएगा। अब मिलते हैं कल के करंट अफेयर्स वीडियो में।